Good morning friends, BK Singh sir दो दिन उसमें दिली में था नहीं, दिली से बाहर गया था अमरी sir कर रात में ही दो बज़ा लोटा हूँ जैसे आज morning हमें newspaper पड़ा था Times of India और दुसरे newspaper भी हिंदुस्तान Times में भी तो बड़ा एक अच्छा news आज देखने को मुझे मिला कि CBSC relaxes class 10th past norms this year that means कि CBSC ने जो passing norms से उसको relax कर दिया है तो याद रखे कि 33 marks आप passing marks आपको हो चुका है दो mode में आपके exam होते हैं 20 marks आपके school के उपर है जो आपके internal assessment है school का और 80 marks जो paper आप 28th of March को देने जा रहे that means कि दोनों को मिला करके अगर हम बात करें पढ़ेंगे separately आप दोनों में अलग-अलग pass होने की जरूरत नहीं है तो this is a good news for you ठीक है आप चलिए 80 marks में आप मान लिजे कि 20 marks आपके school के उपर है तो school में अगर आपका image अच्छा है अगर आपने work करा हुआ है तो 20 में 17, 16 to 17 marks अगर आप लेकर आते हैं ठीक है आप दोनों को मिला करके आप 33 marks लाना बहुत ही असान है मैं इस 33 marks की बात नहीं कर रहा हूँ आप सारे बहुत अच्छे marks लेकर आएंगे लेकिन जिन बच्चों को थोड़ा डर बना हुआ था कि हम pass होंग या नहीं होंगे मेरे घर का ही घर में ही मैं अपना वीडियो शूट कर रहा हूँ ठीक है मजस्टर भी ओफिस के लिए ही निकल रहा हूँ तो अब मैं कल से सिंस आपका paper, first paper आपका बहुत जल्दी ही आ चुका है that means कि हम science के papers के पहले आप से जरूर मिलेंगे और मैस के paper के पहले मिलेंगे पूरी कोशिस करूँगा कि आपका first paper के पहले एक दिन में आपके साथ live आ सकूँ और आपको कहीं ने कहीं motivate कर सकूँ बाकी मैस की मैं proper complete plan और strategy बना चुका हूँ और written paper बना चुका हूँ और पांस दिन का जो time होगा आपके लिए बड़ा crucial होगा और अपके दिनों में मैं आपके साथ पुरा विश्वास दिलाता हूँ कि five से पांस दिन मैं आपके साथ रहूंगा चाहे मुझे आपके साथ दो time क्यों नहीं live आना पड़े लेकिन आपके साथ बिर्पू जुड़ा रहोंगा और आपको help मैं इस तरीके से करता रहोंगा थैंक्यू सो मग, याद रखिएगा, आप टेर्शन लेने के जुड़ते उन बच्चों को भी जिनको पास होने का डर लग रहा था लेकिन मेरा main target पास होना नहीं है, मैं चाहता हूँ कि आप अच्छे marks score करो, लेकिन अब अपने अंदर से डर निकाल दीजिए, पैनिक जो आपके अंदर आ चुका है कि भाई हम क्या होगा, क्या नहीं होगा, बोड एक्जाम, ऐसा कुछ नहीं होना है, हर चीज़ बहुत असान है, ठीक है, इसलिए, go ahead, all the best, love you all.